लोग कैते ही जीवन में पिछे मुटकर नहीं देखना चाहिए मैं कैता हूँ सभलता चाहती हो तो ये देखो क्या पिसली जिंदगी से बाहितर हो या नहीं अपने इमान का सोधा करकी सभलता मिले तो ये किसी काम की नहीं जो अपने काम से प्यार करता है उसके लिए सभलता चोटी चीज है जीवन में चाहिए कितनी कठीन प्रिस्थिती हो सभल व्यक्ति के कदम नए डगमगाते हैं कोई काम सरू करने का सही समय नहीं होता जितनी जल्द सरूवात होगी सभलता में उतना काम समय लगेगा समय की साथ हर चीज बदल जाती है खुद को भी बदलना सीख लो पोजन जितना धिमे बगता है उसका स्वात उतना आधीक होता है सरूवात जितनी धिमी होगी सभलता उतनी लंबी टिकेगी वक्त की एक अच्छी बात ये है कि ये कितना भी बुरा या अच्छा हो बदलता जरूर है शिक्षक आपको रास्ता दिखा सकता है चलना आपको अकेले बढ़ता है ये जमाना ऐसा है कि ना आसू पोचेगा और ना ही पुचेगा बल्कि ये चमाना तो सिर्फ आपके दुखों पर नकल यासु बाहने के लिए बैठा है साहास और सकरात्म कुर्चा के साथ किया गया कारिय आपको किसने कसी मंजल तक तो छोड़ी देता है जिस व्यक्ती में बहुतर होसला होता है व्यक्ती व्यक्त प्रसिती में भी अपने जीवन को बहुतर बना लिता है बल्ले ही आपकी वर्तमान इस्तिती आपके लक्से से मेल नहीं खा रही हो लेकिन सापने देखने के लिए जिगर चाहिए अच्छे या बुरे हालात नहीं जब आप सकरात्मक्ता से हाथ मिलना लेते हैं तब आव वस्तों में आप अपने जीवन की नकरात्मक्ता से दोस्टी तोड़ देते हैं बगेर मुश्किलों के तो जैसे जीवन का रस ही खात्म हो जाता है क्योंकि जीवन का आस्तित्व ही इन मुश्किल प्रस्यत्यों से बया होता है आपकी मानसिक्ता ही आज सापके वर्तमान समय को दिखलाती है लेकिन इस मानसिक्ता को बदलते हुए आप अपना भावसियो बहतिर बना सकते हो वर्तमान समय तो स्रिप उनके लिए ही खराब चल रहा है जिनके जीवन में 84 मुश्किले आने पर वे दुबग से जाती है दिखावे के जीवन से अच्छा है कि आप अकेले ही रहो क्योंकि दिखावा आपको दुसरों से अलग करता है और अकेला पन आपको दुसरों से जोड़ देता है